Hey welcome back to our channel Mr Indian traveller. तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले यूएस ट्रैवल से रिलेटेड। तो चैनल पे नए तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर ले आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए ट्रैवल से रिलेटेड। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। एक्चुअली मैं ये वीडियो मैंने इसलिए नहीं बनाया था, मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि यूएस के ऊपर वीडियो क्यों नहीं बनाया और कंट्रीज़ के ऊपर बनाया। तो यूएस के ऊपर इसलिए नहीं बनाया था क्योंकि यूएस के ऊपर कुछ था ही नहीं बनाने के लिए, क्योंकि यूएस बॉर्डर्स ओपन हुआ नहीं था। ओके, तो अभी जो नया अपडेट आया कि नवंबर से यूएस ओपन हो जाएगा B one B two visa वालों के लिए, tourist visa, e visa, e tourist visa जो भी है। ओके ओके ग्रीन कार्ड के लिए तो पहले से था ही। तो उससे पहले अगर आप यूएस जा रहे हैं तो आपको एक फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, ये मैंडेटरी फॉर्म है। ओके, जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यहाँ पे बहुत सारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स के नाम आ रहे हैं यूएस के। अगर आप इनमें जाते हैं तो इन सभी एयरपोर्ट्स के लिए सिर्फ एक एयरपोर्ट जो है John Kennedy international airport New York, इसको छोड़ के बाकी सभी एयरपोर्ट्स के लिए आपने मैंडेटरी अटेंशन फॉर्म तो फिल करना ही है। ओके, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा मैं। ओके, ये है attachment A, passenger disclosure and attention to the United State of America. तो ये जो फॉर्म है आपको इस तरह का फॉर्म है, ये पीडीएफ फॉर्मेट में आपको दिखा रहा हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं और डाउनलोड करके मतलब आप देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं, ये आपको एयरलाइन की तरफ से ही मिलेगा। एयरलाइन एयरक्राफ्ट यहाँ पे आप देखते हैं, ऑल एयरलाइंस और अदर एयरक्राफ्ट्स ऑपरेट्स उनकी तरफ से आपको मिलेगा। इसमें सिंपल आपको कुछ नहीं है, आपको अपना नाम, सिग्नेचर एंड डेट डालनी है। तो यहाँ पे आप देखते हैं जैसे लिखा हुआ है ऑन द बिहाफ ऑफ, नाम अपना आप डाल देंगे। I attested that such person has receive a negative pre departure test result of COVID nineteen. Okay, तो आपने डिपार्चर से पहले आरटीपीसीआर टेस्ट करवा रखा है। दूसरा क्या है, I attested that such person has recovered from the COVID nineteen, okay, in the last three months. तो यार आपको कोविड हुआ था और आप रिकवर हुए थे लास्ट के नब्बे दिनों में, ये सब कुछ है। तो आप देख सकते हैं जो भी है, मैं यहाँ पे नाम डाल दूँगा और नीचे आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है, डेट और कुछ भी नहीं करना है, बस इतना ही सही है। या आपको आपको इम्बार्केशन से पहले ये फॉर्म सबमिट करना है, यहाँ पे जैसा लिखा हुआ है all airlines और the other aircraft operate covered by the orders must provide the following disclosure to their passenger and collect the attention to embarkation. Okay, उससे पहले इम्बार्केशन से पहले आपको एक वो कलेक्ट कर लेंगे आपसे, वहीं पे मिलेगा आपको। ओके, और नेक्स्ट, ओके, अगर आप Los Angeles international airport, Los Angel location जो है लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया, ओके, अगर आप जा रहे हैं तो आपको एक mandatory health declaration form submit करना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। ओके, सीडीसी का है ये।
इस तरह का आपके सामने फॉर्म आएगा, एक ट्रैवल फॉर्म। यहाँ पे आपको नेम, मिडिल नेम और email ID, primary number, mobile number, method, travel method सब चूज़ करनी है और ये सबमिट करना है। ओके, कैप्चा डाल के इस तरह का आपको एक फॉर्म मैंडेटरी सबमिट करना है। ओके, एक ऑप्शनल डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ सकती है जो है proof of COVID nineteen status may be required for the large event in California. Okay, बाकी नेक्स्ट अगर आप आपको John Kennedy international airport New York अगर आप जा रहे हैं, ओके, तो उसके लिए आपको अटेंशन फॉर्म तो भरना ही है। उसके अलावा आपको एक mandatory vaccination proof for indoor activity in N Y C, okay, उसके लिए एक ऐप है N Y C COVID safe app, ये एंड्रॉयड में भी अवेलेबल है, आईओएस में भी। तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं, अदरवाइज मैं स्क्रीन में अभी आपको दिखा दूंगा। तो ये travellers age 12 and older who want to enjoy New York City indoor restaurant, fitness centre और ये सब कुछ है, तो उनके लिए मैंडेटरी है। ओके, ये सब फॉर्म फिल करना है। इस तरह की आपकी ऐप रहेगी N Y C COVID safe city of New York. इसमें आपको देखो कुछ नहीं करना है ज़्यादा, आपको जो add photo ID, okay, add a copy of your valid government issue ID, photo ID आपने अपलोड कर लेनी है। और नेक्स्ट इस तरह से आप देखते हैं, इस तरह का आपको अपलोड करना होगा, जैसे ड्राइविंग लाइसेंस अपलोड किया हुआ है। नेक्स्ट आपको वैक्सीनेशन आपकी जो सर्टिफिकेट है वो आपको अपलोड करनी है यहाँ पे, जो आपने डोजेज लगा रखी हैं। ओके, एंड उसके बाद नेक्स्ट टेस्ट, जैसे R T P C R test जो आपने करवाया था वो आपने टेस्ट रिपोर्ट्स में अपलोड कर लेनी है। ओके, बाकी कुछ नहीं है, ये आपको सिर्फ वहाँ पे इंडोर एक्टिविटीज़ में काम आएगा। ओके, तो यहाँ पे कुछ स्टेट्स के लिए आपको अटेंशन फॉर्म सबमिट करना है और कुछ के लिए आपको Los Angeles health declaration form submit करना है। जैसे आप पर लॉस एंजलिस इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ रहे हैं, सैन फ्रांसिस्को इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आ रहे हैं और भी बहुत सारे, तो आपको इस तरह से करना है। ओके, नेक्स्ट वीडियो में स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा किस तरह से फिल करना है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी SCRIBE कर लो आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए ट्रैवल से रिलेटेड। एंड बाकी यूएस के लिए तो आपको इंटरव्यू तो होगा ही, आपको इंटरव्यू की तैयारी करनी है। और शायद नवंबर से टूरिस्ट वीज़ाज जो B one B two visas ये सब हैं वो नवंबर 15 के बाद शायद से ओपन हो जाएंगे, जो नया अपडेट अभी आया हुआ है। ओके, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो like share comment and subscribe जरूर करें। And thanks for watching, see you in next video.